Uh, Good morning class fifth student. This is our future step book and today we will read chapter number 19. This is our last chapter of this book. Okay, chapter number 19 name is Computer the Friend of All. Computer क्या है? सबका दोस्त है। कैसे दोस्त है? क्योंकि हमारी बहुत हेल्प करता है। Computer के बारे में वैसे भी आप जानते ही हो और पढ़ते भी हो और आई थिंक कुछ प्रैक्टिकल भी आप लोगों ने अपने स्कूल में किया होगा। Let start. Okay, in this chapter we are going to learn about the different task of computer. यहाँ Computer के हम अलग अलग काम के बारे में इस चैप्टर में पढ़ेंगे और देखेंगे Computer के स्टार्ट कहाँ से हुआ, ठीक है, यानी Computer कैसे डेवलप हुआ। Let start. Calculation have been considered one of the basic unit of any system anywhere in the world. ठीक है, कैलकुलेशन क्या है? एक बेसिक यूनिट है, यानी कि हम वर्ल्ड में कहीं भी चले जाएं तो कैलकुलेशन, कैलकुलेशन मतलब कि जोड़ गुणा भाग, ये तो सब जगह ही होता है, होता है ना, ठीक है, चाहे हम वर्ल्ड में कहीं भी चले जाएं। Ever since the development of civilization, जब सिविलाइजेशन डेवलप हुई, जब सभ्यता धीरे धीरे डेवलप हुई, human being recorded to count of और calculation their articles, wealth, animals extra to keep their record. तो लोग क्या करते थे, कैलकुलेट करते थे अपने सामान को, अपनी वेल्थ को, अपने एनिमल्स को, और क्या करने के लिए, ताकि रिकॉर्ड रह सके, ठीक है, उनका तरीका कुछ डिफरेंट रहा होगा। As the time pass it become important to count and calculate money. और जैसे जैसे समय बीतता चला गया तो ये इम्पॉर्टेंट हो गया कि मनी को काउंट करना और कैलकुलेट करना, क्योंकि पहले के जब सिविलाइजेशन थी तो लोगों के पास पैसा तो नहीं था, तो वो क्या करते थे, बार्टर सिस्टम को अडॉप्ट करते थे, मतलब एक चीज़ देते थे तो उसके बदले दूसरी चीज़ ले लेते थे। लेकिन जब जैसे ही मनी आई तो ये अब इम्पोर्टेंट हो गया कि मनी को कैसे कैलकुलेट किया जाए। Then modern system of life is fully dependent on calculation. और इस तरीके जो हमारा आधुनिक सिस्टम था, जो लाइफ थी हमारी आधुनिक लाइफ, वो पूरी तरह से कैलकुलेशन पे डिपेंड हो गई। Even if you want entry in a school, अगर आपको स्कूल में एंट्री चाहिए तो क्या चाहिए, it is based on some calculation of your birth. तो आपको अपने बर्थ का कैलकुलेशन करना पड़ेगा, आपके डे का करना पड़ेगा और डेट का करना पड़ेगा, ईयर का भी करना पड़ेगा। Your performance activities all are the calculate. आपकी जो परफॉर्मेंस एक्टिविटी होती है वो भी क्या की जाती है, कैलकुलेट की जाती है। In diets what quantity of food you should have is calculate. यहाँ तक कि जो डाइट आप लेते हो वो भी क्वांटिटी, उसकी क्वांटिटी को भी काउंट किया जाता है, ठीक है। कैलोरीज में होता है ना, जैसे 130 कैलोरी, 30 कैलोरी, 50, तो ये क्या है, एक नंबर है ये counting. So as to control the diet of the of a person. और इस तरह से हम एक पर्सन की डाइट को कंट्रोल कर सकते हैं।
The speed of car, trains, airplanes is calculated. अब जो कार की स्पीड है, ट्रेन की स्पीड है, एरोप्लेन की स्पीड है, वो भी कैलकुलेट की जाती है। Calculation is always need the scientific researches and astronomical and astrological working. यहाँ तक कि जो कैलकुलेशन की हमेशा ज़रूरत कब पड़ती है, साइंटिफिक रिसर्च में भी ज़रूरत पड़ती है और एस्ट्रोनॉमिकल और एस्ट्रोलॉजिकल वर्किंग में भी उसकी ज़रूरत पड़ती है। Thus without calculation life can not be image. और इसलिए कहते हैं इस प्रकार बिना कैलकुलेशन के हम लाइफ की इमेज ही uh, नहीं कर सकते, इमेजन ही नहीं कर सकते। ठीक है, देखिए आप मार्केट भी जाते हो, है ना, कोई चीज़ परचेज करते हो, आप मनी देते हो तो मनी को काउंट करते हो कि नहीं करते हो? ठीक है, जैसे जैसे हम ग्रो करते हैं तो हमारी एज भी क्या होती है, वो भी काउंट होती है। तो ये काउंट क्या है, सारे कैलकुलेशन ही है ये, तो इसके बिना हमारी लाइफ पॉसिबल ही नहीं है। In the beginning people used an abacus to count thing. बहुत पहले लोग क्या करते थे, अबाकस का यूज़ करते थे चीज़ों को काउंट करने के लिए। An abacus was, sorry, an abacus is a wooden frame with rod and the beads fitted on it. Abacus क्या होता था, एक वुडन का रॉड होता था जिसपे बीड्स फिट रहते थे, बीड्स मतलब मोती कुछ रहते थे। The beads move up and down on the road. वो जो रोड होती थी इस तरह से, तो उसके ऊपर और नीचे जो बीड्स होते थे वो ऊपर नीचे होते थे। द बीड्स, बीड्स मतलब मोती की जैसे, है ना। The beads have the different counting value. और जो बीड्स की थी अपनी अपनी काउंटिंग वैल्यू थी। आई थिंक दस बीड्स होंगे तो उनको अलग अलग नंबर में डिवाइड कर दिया गया होगा। They are not prevalent everywhere. और ये पूरी तरह सब जगह प्रचलित नहीं थे। Normally they are use in the basic classes of math. ये केवल मैथ की जो बेसिक क्लास थी उसी में यूज होते थे। The abacus was replaced by the computer gradually. और उसके बाद अबाकस का स्थान किसने ले लिया, Computer ने ले लिया। Today computer is the fastest, accurate and the most useful machine. और अब Computer क्या हो गई, बहुत तेज चलने वाली और सही सही आंसर देने वाली और बहुत ही यूजफुल मशीन में हो चुकी है। Everywhere in office, factories, hospitals, school, shop, computers is being used. Computer का यूज़ किया जा रहा है इन सब जगह। The history of modern computer date back of the seventeen century. अब ये जो Computer का जो हिस्ट्री है, जो मॉडर्न Computer की हिस्ट्री है, हम जाते हैं सेवनटीन सेंचुरी में, ठीक है। The word computer has been taken from the word to compute which means to calculate. Computer का मीन्स जो है, यानी Computer जो वर्ड है वो कंप्यूट से लिया गया, जिसका मतलब है कैलकुलेट करना, गणना करना। The work of calculating machine was recognise During seventeen century. जो हमारी जो कैलकुलेटिंग मशीन है, जो Computer है, वो कब अस्तित्व में आई? सेवनटीन सेंचुरी में। Charles Babbage and the Ada Lovelace contribute by the making a machine which they called the different engine. अब चार्ल्स बेबेज और उनकी एक सहयोगी थी एडा लवलेस, इन दोनों के सहयोग से Computer एक मशीन बनी, कैलकुलेटिंग मशीन बनी, जिसका नाम रखा गया different engine. With the help of this machine long calculation and printed result could be drawn. और इसकी मदद से क्या होते थे, बड़े-बड़े जो कैलकुलेशन होते थे वो, अ, काउंट किए जाते थे और उनका प्रिंट, अ, निकाला जाता था। ठीक है। Gradually with the consist hard work he was able to develop a better machine. और धीरे-धीरे इस, उन्होंने और वर्क किया उस पर और उसके बाद एक दूसरी और मशीन उन्होंने डेवलप की जिसका नाम रखा analytical engine. However both the project were dropped in the half way only. लेकिन ये जो भी जो, अ, मशीन थी, हमारा जो डिफरेंट इंजन था और एनालिटिकल इंजन था, ये वर्क क्या करता था, हाफ ही करता, नहीं कंप्लीट वर्क ये भी नहीं करता था, जैसा वो चाहते थे ऐसा नहीं हुआ। The computer that we use today was develop with the contribution of various scientist. और आज जो हम Computer यूज़ कर रहे हैं, जो आज जो Computer का हम देख रहे हैं, जो डेवलप हुआ है, विकसित हुआ है, ये बहुत सारे साइंटिस्ट लोगों ने मिलके इसको तैयार किया है। ठीक है, बहुत सारे लोगों का कॉन्ट्रीब्यूशन है इसमें। Electronic digital computer of today is one of the most advance computer of the twenty century. हमारी जो बीसवीं शताब्दी है, इसका सबसे, अ, अच्छा जो Computer है वो इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल Computer है और ये आप सबकी ज़रूरत भी है। It is unmatched with a computer developed by the Charles Babbage because of its accuracy, speed and multi utility. और ये जो Computer जो अभी हम यूज़ कर रहे हैं, ये चार्ल्स बेबेज के Computer से बहुत ही डिफरेंट है, क्योंकि ये एकदम एक्यूरेसी है, सही है, इसकी स्पीड भी बहुत फास्ट है और ये मल्टी यूटिलिटी है, मतलब एक साथ ये सही बहुत सारे काम कर सकता है। The first digital computer come into the extent when American developed it in 1940। और जो पहला डिजिटल Computer था वो अमेरिकन लोगों ने डेवलप किया 1940 में। The utility of computer depend upon its proper use. और जो Computer की यूटिलिटी है वो किस पे डिपेंड करती है, उसके प्रॉपर यूज़ पे, यानी कि सही सही उसका यूज़ होना चाहिए। You would take day और months to solve the problem as per required. ठीक है, you would take the day, आप कई दिन भी ले सकते हो और कोई कई महीने भी ले सकते हो किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। It's need information to be fed into it. इसके लिए क्या करनी पड़ेगी, आपको जो इन्फॉर्मेशन है वो Computer में फीड करनी पड़ेगी। This information is known as data. और इस इन्फॉर्मेशन को हम क्या कहते हैं, डाटा कहते हैं।
Okay, when we need a computer to do something for us, it is given instruction on its own language. यानी जो भी चीज़ हम Computer में डेटा या डाटा फीड करते हैं उसको हम कहते हैं instructions. The program of computer is prepared with a combination of information and the instructions feed into. Computer के जो प्रोग्राम प्रिपेयर होते हैं वो दो कॉम्बिनेशन से होते हैं, इंफॉर्मेशन से और इंस्ट्रक्शन से। If the instructions given to the computer are correct, यदि हम Computer में दिए इंस्ट्रक्शन को सही सही फील करेंगे, the computer give correct answer, तो Computer आंसर कैसा देगा, करेक्ट देगा। If computer gives wrong answer, अगर Computer रॉन्ग आंसर देता है, it means then the instruction given to it were wrong, यानी कि Computer को दिए हुए जो आंसर हो, जो डेटा उसमें डाले होंगे, जो इंस्ट्रक्शंस होंगे वो रॉन्ग होंगे, इसलिए Computer ने रॉन्ग आंसर दिया है। So very carefully. One interesting things you must be aware of is that the computer also has a memory like us. और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात ये है कि जैसे हमारी मेमोरी होती है, हमारी याददाश्त होती है, वैसे ही Computer की भी याददाश्त होती है। It store information in its memory which it can use later. और ये अपनी मेमोरी को स्टोर कर लेता है, है ना, ताकि इसका यूज़ हम बाद में कर सकें। The memory of computer is much more fast and accurate than the human brain. और हमारे ब्रेन से कई ज़्यादा इसकी जो मेमोरी होती है बहुत फास्ट होती है और बहुत सही से होती है। हम लोग तो कुछ भूल भी जाते हैं ना, लेकिन Computer कोई चीज़ भूलता नहीं है। It lacks in one area, okay, और ये एक एरिया में बहुत सारी चीज़ों को इन्फॉर्म कर सकता है। It can not think of new ideas और take decision on its own as it has no thinking power. ठीक है, लेकिन इसके पास क्या है, इसके पास बुद्धि नहीं है, मतलब ये अपने खुद डिसीजन नहीं ले सकता और इसके पास सोचने की पावर भी नहीं है। It is amazing to see how a computer work. और एक अमेजिंग थिंग है ये देखना कि Computer कैसे काम करता है। It can control the airplanes, rockets, spaceship and many other things. ये क्या करता है, बहुत सारी चीज़ों को कंट्रोल करता है, एयरप्लेन को, रॉकेट को, स्पेसशिप को। It help in scientific researches, discoveries and inventions. और किसमें हेल्प करता है ये, रिसर्च में हेल्प करता है, डिस्कवरी में, जो न्यू न्यू डिस्कवरी हो रही है, इन्वेंशन जो आविष्कार हो रहे हैं उसमें सब में हेल्प ये करता है Computer. One of the unique things of a computer is that it can be adjust in small area. इसकी एक सबसे अच्छी चीज़ ये है कि छोटे से एरिया में ये फिट हो जाता है, एडजस्ट हो जाता है। इट इज़ आल्सो पोर्टेबल. ये पोर्टेबल भी है। पोर्टेबल मतलब हम इसको एक जगह से दूसरी जगह भी ले जा सकते हैं। The small disc popularly known as a compact disc, और जो छोटी सी डिस्क होती है जिसको हम कॉम्पैक्ट डिस्क कहते हैं, वो क्या करती है, records many hand written printed register in small area. अपने छोटे से एरिया में बहुत सारी चीज़ों को वो स्टोर कर लेती है। It can even play game like playing cards, chess etcetera. यहाँ तक कि इसमें हम क्या क्या फीड कर सकते हैं, प्लेइंग गेम भी, जैसे कार्ड्स हो गए, चेस हो गया। It can also work as an interpreter, और एक इंटरप्रेटर का वर्क भी करती है। इंटरप्रेटर का मतलब होता है translator and translator. The film Jurassic Park feature dinosaur was created with the help of computer. आप लोगों ने जुरासिक पार्क पिक्चर देखी होगी जिसमें बड़े-बड़े डायनासोर दिखाए गए थे। क्या रियल में वो डायनासोर थे? नहीं थे, लेकिन Computer की हेल्प से बहुत से, अ, जुरासिक पार्क में जो डायनासोर दिखाए गए उनको क्रिएट किया गया। Thus all the mystery that were un-, uh, unexplored before due to lack of fast and accurate calculation are now within the reach, uh, reach of mankind. इस प्रकार अभी बहुत सारे जो रहस्य हैं, बहुत सारी जो मिस्ट्री Computer के बारे में अब क्या हो गई हैं, वो बहुत ही फास्ट हो गई हैं। फास्ट मतलब ये हो गई हैं कि, अ, ये तो आपको शॉर्ट में बताया गया, और भी बहुत सारी चीज़ें Computer के बारे में। और अब जो चीज़ें हुई है वो क्या हो गई हैं, बहुत फास्ट हो गई हैं और एक्यूरेट कैलकुलेशन हो गई हैं अभी, है ना। With the reach of man, mankind, यानी जो हमारे जो समस्त मानव जाति है उनके लिए। Thus computer today are the best friend of the whole mankind. और इस तरह Computer आज पूरी मानव जाति का बहुत अच्छा फ्रेंड बन गया है। तो ये जो लेसन है इसको आप एटलीस्ट टू टाइम अगर रीड कर लोगे तो ये जो exercise है आप अपने से फील कर सकते हो। तो exercise जो बेटा होता है उसको आप अपने से ही फील करने की कोशिश करें। अगर आप अपने से ट्राई करोगे तो आई थिंक आपको लर्न बहुत जल्दी हो जाएगा, है ना। चलिए ये हो गया आपका। अभी ques/ans क्लियर कर देते हैं आपके। अब आएँगे हम ग्रामर पार्ट में। ओके, अब ग्रामर पार्ट क्या है? Words having same sound but different meaning और कॉल द होमोफोन्स। वो वर्ड जो सुनने में एक जैसे दिखाई देते हैं वो क्या कहलाते हैं? होमोफोन्स, और उनका मतलब अलग-अलग होता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे पहले हम लोग देखते हैं, एक एग्जाम्पल दिया हमको, सन, सन। ये सन मीन्स क्या होता है? सूरज होता है। ये सन मीन्स क्या होता है बेटा? होता है, ठीक है ना। The sun is shining brightly, सूरज तेज चमक रहा है। He was the only son of his family, वो अपनी फैमिली का इकलौता बेटा है। अब देखिए ये है जी आर ए टी, या ग्रेट मतलब होता है ग्रेट करना, जैसे कद्दू वगैरह आप ग्रेट करते हो ना, और ये ग्रेट मीन्स होता है महान। ये स्टील, स्टील जो स्टील के बर्तन होते हैं, और ये स्टील मीन्स चुराना। ये थ्रो, थ्रो मीन्स फेंकना, और ये थ्रो, थ्रो मीन्स किसी के, अ, द्वारा किसी चीज़ के। F O U R four, four means चार, F O R four, four means के लिए। ये प्रेज मीन्स प्रशंसा करना, ये प्रेज मीन्स प्रे करना। देखिए अब ये फील हो गया है। One should read the life of story of great man. हम सबको क्या करना चाहिए? महान व्यक्तियों की कहानी को पढ़ना चाहिए। The thieves steal precious things from the homes. चोर क्या कर गए? चुरा के ले गए। स्टील मीन्स चुराना, प्रीसियस चीज़ों को घर से। We should throw the unwanted things. हमें अनवांटेड चीज़ों को फेंक देना चाहिए। We should have the respect for our elders. हमें अपने बड़ों के लिए सम्मान करना चाहिए। Everybody wants to hear praise. हर कोई व्यक्ति अपनी क्या सुनना चाहता है? प्रशंसा। चलिए अब आते हैं वोकेबलरी पार्ट पे। इसमें लिखा है the words given in the box name of the parts of body. अच्छा, जो हमारे बॉक्स है इसमें पार्ट्स ऑफ बॉडी के नेम दिए गए हैं, but they can also be use for parts of things. लेकिन इनको पार्ट्स ऑफ थिंग के लिए भी यूज किया जाता है। Put the right word in the in the blanks in the first one of the new. पहला आपके लिए किया गया है, इसमें लिखा है the neck of the बोतल, यानी बोतल की गर्दन, जो बोतल होता है ना उसको ऊपर के पार्ट होता है उसको क्या बोलते हैं? नेक। अब ये देखिए इतने सारे ये दिए हैं आपके, toy, nose, head, face, mouth, teeth, foot, neck, back और हैंड। अब जल्दी जल्दी हम लोग इसको फिनिश कर लेते हैं। ओके, क्या हो जाएगा? The hands of a clock, the head of a family, the mouth of a river, the teeth of a comb, the toe of a shoes, the nose of a plane, the foot of a mountain, the face of a jug and the back of the chair. अब स्पीकिंग पार्ट है, इसको अपने से करना, राइटिंग पार्ट भी अपने से करना। अब हम आते हैं क्वेश्चन आंसर पे। क्वेश्चन आंसर है हमारा first, we are using computer almost in our aspect of the human life. It is true? Yes it is true. हाँ ये सही है। तो आपका ये आंसर बहुत ही ईजी है। पहले आपको क्या कर देना है, यस करना है और उसके बाद सब क्वेश्चन में से ही देखना है। वेरी सिंपल हो गया ना, बहुत ही सिंपल है। चलिए अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर टू पे। Computer are our friends, write your views. Computer हमारे दोस्त हैं, इस पे आप अपने विचार लिखिए। तो हम अपन अपने विचार लिख देते हैं, ठीक है। Computer are our friends because computer help us in many ways. We can store our information for further requirement. अगर हमको पहले पूरा आगे के लिए ज़रूरत है तो हम इसमें क्या कर सकते हैं, अपनी चीज़ों को स्टोर कर सकते हैं। अब आ जाएंगे question number three, what an abacus. Abacus क्या है, लेट्स सी।
An abacus is a wooden frame with rods and beads fitted in it. The beads move up and down on, on the rods. The beads have different counting value. ये आपका है अबाकस, ठीक है। अब है, uh, why the name of Charles Babbage is important in the development of computer. Computer के डेवलपमेंट में चार्ल्स बेबेज का नाम क्यों इम्पोर्टेंट है, तो हम क्या बोलेंगे, ठीक है। ये हमको सिर्फ इस लेसन के अकॉर्डिंग आंसर देना है। अगर हम Computer की लैंग्वेज में जाएँगे या Computer वाली बुक्स से देखेंगे या Computer साइंस में जाएँगे तो इसका आंसर बहुत ही लेंदी है, बट आप क्लास फिफ्थ के बच्चे हो, हमको ओनली बुक से ही आंसर देना है। The name of Charles Babbage is important in the development of computer because he made first calculating device, क्योंकि उन्होंने क्या बनाया था, फर्स्ट कैलकुलेटिंग डिवाइस है। अब क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा, what is the function of CD. CD का फंक्शन क्या है? CD records many hand written printing register in small area. छोटे से एरिया में ये बहुत सारी इन्फॉर्मेशन को स्टोर कर लेती है, रिकॉर्ड कर लेती है। तो ये चैप्टर आपका फिनिश हो गया है। आई होप कि आप लोग समझ गए होंगे। अगर नहीं भी समझे हैं तो टू थ्री टाइम इसको रीड कर लेना, और कोई प्रॉब्लम है तो आप राइट करके कमेंट बॉक्स में लिख देना। Okay, thank you, bye bye, take care. Now we will meet in next video. Take care.